नमस्कार साथियों, मैं आपको अपने चैनल पे तहे दिल से स्वागत करता हूं। मैं आज आप लोगों को क्लास नाइन के चैप्टर नंबर टेन वृत्त का यह पार्ट नंबर टू वीडियो है। मैंने पार्ट नंबर वन वीडियो आप लोगों को ऑलरेडी ही पढ़ा दिया हुआ हूँ। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा होगा तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसे डलवा दूंगा, ताकि आप उसे आराम से देख के आप उसे नॉलेज गेन कर सकते हैं और अपने परीक्षा में अच्छे से अच्छे नंबर ला सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन है, दो बिंदुओं ए और बी से होकर तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचा जा सकता है। यदि ए बी बराबर छः सेंटीमीटर है तो क्या हो जाएगा, सत्य होगा या असत्य होगा। देखिए आप इसमें देखेंगे, यहाँ पर जब आप समझेंगे तो आपको एक ए बी की दे दिया हुआ है, कितना छः सेंटीमीटर ए बी दे दिया हुआ है ऑलरेडी ही। तो आप उसमें क्या बोल रहा है कि तीन सेंटीमीटर की क्या हम त्रिज्या खींच सकते हैं। तो आप जब देख रहे हैं कि यहाँ पर ए बी की जो डिस्टेंस है वह हमारा क्या चीज़ है, छः सेंटीमीटर है, जो कि ये क्या है, एक व्यास है। अब जब व्यास है तो व्यास बराबर हम लोग क्या जानते हैं, दो गुना त्रिज्या जानते हैं, है ना दोस्तों, दो गुना त्रिज्या। अब त्रिज्या बराबर अगर हम लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, व्यास बटे में दो, जो कि आपका व्यास कितना है, छः बटे दो। अब डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, तीन सेंटीमीटर आ जाएगा। क्या हम ए और बी से होकर तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाली एक वृत्त खींच नहीं सकते हैं? आराम से खींच सकते हैं। हम लोग यहाँ पर अब देखेंगे तो यहाँ से यहाँ की दूरी तीन सेंटीमीटर है और यहाँ से यहाँ की दूरी तीन सेंटीमीटर है। तो यह कथन क्या है, सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक वृत्त की जीवा ए बी एवं बी सी, देखिए क्वेश्चन में आपको यहाँ पर बी सी बोल दिया, लेकिन बी सी नहीं होगा बल्कि सी डी हो जाएगा, क्योंकि उससे गलत हो जाती है, यहाँ पर मिस टाइपिंग है। वृत्त के केंद्र ओ से समान दूरी पर स्थित है, यदि ए बी बराबर आठ सेंटीमीटर है तो सी डी बराबर होगी, यानी बी सी बराबर आप लोग को नहीं ध्यान में रखना है, यहाँ पर सी डी बराबर होगी। देखिए मैंने आप लोग को यहाँ पर ड्रॉ करके दिखा दिया हूँ। ए बी की डिस्टेंस कितनी है दोस्तों, आठ सेंटीमीटर। तो ये बी सी की डिस्टेंस को पूछा है। आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं कि मैंने ये दो दोनों जीवाओं को जो बनाया हुआ हूँ, ये दोनों जो जीवा है ये एक दूसरे से पैरेलल ऐसे ही दिख रहे हैं। जब ये पैरेलल दिख रहे हैं तो आपका यहाँ पर ऐसे ही आठ सेंटीमीटर हो जाता है। लेकिन मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, आप यहाँ पर देखेंगे तो दो त्रिभुज बना हुआ, क्या क्या बना है, ए ओ बी एवं डी ओ सी त्रिभुज में अगर आप देखेंगे तो आपको क्या क्या चीज़ सिमिलरिटीज देखने को मिलती है। अब इसमें देखते हैं, सिमिलरिटीज देखते हैं तो ए ओ, सॉरी यहाँ पर त्रिभुज हो गया, ए ओ बराबर किसका है, ओ बी का बराबर है, यानी ये जो ए ओ है वह ओ बी का बराबर है और जो डी सी है वह ओ सी का बराबर है। यहाँ पर डी ओ बराबर है ओ सी का, और ये जो एंगल जो है ए ओ बी व डी ओ सी के बराबर है। एंगल ए ओ बी जो है वह एंगल डी ओ सी के बराबर है। किस लिए बराबर है? तो यह शीर्षाभिमुख कोण के लिए बराबर, शीर्षाभिमुख, शीर्षाभिमुख कोण से बराबर है। ओके दोस्तों, तो जो त्रिभुज, जो आपका त्रिभुज है ए ओ बी वह सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज सी ओ डी का किस चीज से? तो साइड एंगल साइड से या क्या हो जाएगा, सर्वांगसम हो जाएगा। इसलिए आपका ए बी बराबर डी सी बराबर आठ सेंटीमीटर हो जाएगा दोस्तों। ओके, आप इसे रट भी सकते हैं, अगर आपका दिल कर रहा है कि मैं इसे रट लूँ, नहीं समझूँ, तो आपको आपकी मर्जी, मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया हूँ। अब देखिए ये एज इट इज वही सवाल है, आप सिर्फ यहाँ पर देखेंगे तो सिर्फ डिजिट को चेंज कर दिया है। क्या है कि एक वृत्त की दो जीवाएं, आप देखिए दो जीवा हमने बना दिया, इसी को क्या बोलते हैं, जीवा बोलते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ना, यहाँ से मैंने जो खींचा हुआ, ये यहाँ से एक बिंदु, एक त्रिभुज में, सॉरी एक वृत्त में एक बिंदु से दूसरी बिंदु में अगर आप उसे मिला देते हैं तो इसी को क्या बोलते हैं दोस्तों, जीवा बोलते हैं। ओके, तो ये जो जीवा है दोस्तों, आप देख रहे हैं कि जो दोनों जीवा है ए बी और सी डी, ये क्या है कि दोनों पैरेलल भी हैं। अभी जो मैंने समझाया उसी तरह से यहाँ पर तीन सेंटीमीटर सिर्फ दिया हुआ था, तो ये भी तीन सेंटीमीटर आपका हो जाएगा। अगर आपको इस वीडियो को वैसा ही बनाना है तो बस सिर्फ आप डिजिट चेंज कर देंगे तो ये क्वेश्चन जो मैंने बताया बस वैसा ही इसको बना देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, किसी वृत्त की एक जीवा की लंबाई वृत्त की त्रिज्या के बराबर है तो इस जीवा द्वारा केंद्र पर बना कोण निम्न में से किसके बराबर होगा, यानी इसका कोण क्या होगा। क्या बोल रहा है कि एक जो वृत्त की जो लंबाई जो है वह वृत्त की त्रिज्या के बराबर है। देखिए हम लोगों ने यहाँ पर इसे सेंटर पॉइंट ले लिया है, थोड़ा सा गड़बड़ लिया गया है, लेकिन आप इसे समझेंगे तो मैंने इसे सेंटर पॉइंट ले लिया है, जो कि मैंने इसे त्रिज्या मान लिया है। ठीक है, अब जब इसे त्रिज्या माने हैं तो ये भी यहाँ पर त्रिज्या है और हम लोगों ने यहाँ से एक क्या किया है, जीवा को ले लिया हुआ है। तो आप देखने से आपको क्या लग रहा है कि अब जो ये त्रिज्या जो बन रही है ये कैसा त्रिभुज बना रहा है, ये समबाहु त्रिभुज बना रहा है, समबाहु त्रिभुज को बना रहा है। तो समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा कितनी होती है, साठ डिग्री के बराबर होती है। तो इसीलिए आपका क्या हो जाएगा, साठ डिग्री इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी टू, अर्धवृत्त का कोण होता है। अब देखिए ट्वेंटी टू मैंने यहाँ पर समझा दिया अर्धवृत्त का जो कोण होता है। अब जब यहाँ पर मैंने लिख दिया अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है, इसका एक प्रमेय होता है। ठीक है, समकोण होता है, यानी समकोण अर्थात क्या होता है, नाइन्टी डिग्री। तो किसमें है, ऑप्शन नंबर टू में है, तो ऑप्शन नंबर टू आपका सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, किसी लघु वृत्त में बना कोण होता है, किसी लघु वृत्त में बना कोण होता है न्यून कोण, सम कोण, अधिक कोण, रिजी कोण। अब देखिए मैंने यहाँ पर फिगर आपको ड्रॉ कर लिया, आप इसे ड्रॉ कर लेंगे। देखिए दोस्तों ये जो पूरी तरह से जो circle बनती है इसी को परिधि बोलते हैं। इसको हमने क्या ले लिया है, यहाँ से यहाँ का इसे व्यास ले लिए हैं। और जब जानते हैं कि आप कोई भी जब इसकी circle सॉरी जहाँ केंद्र होता है वहाँ पर 180 डिग्री का कोण बनाता है। जब आप इसे एंगल्स को बनाएंगे तो देखेंगे कि यहाँ पर तो 90 डिग्री हो गई है, लेकिन जब इसमें एक जीवा से आप देखते हैं इस जीवा में तो देख रहे हैं कि ये इससे 90 डिग्री से प्लस का क्या कर रहा है, कोण बना रहा है, लेकिन जस्ट इसके नीचे क्या हो रहा है, 90 डिग्री से कम बना रहा है। इसीलिए यहाँ पर 90 अल्फा छोटा है 90 से और बीटा जो है 90 से बड़ा है, तो ये क्या बन गया, अधिक कोण। और इसकी ट्रिक की बात करें, इसका ट्रिक की बात करें तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बात किसका किया था, लघु वृत्त का। बात किसका किया था, लघु, तो इसीलिए ये क्या हो जाएगा, बड़ा। लघु मतलब होता है छोटा, लेकिन इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा अधिक कोण। ठीक है दोस्तों, इसे आप अपने दिमाग में रखेंगे तो आपको आराम से इसे बना लेंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है कि किसी दीर्घ वृत्तखंड में बना कोण। अब यहाँ पर क्या बोला, दीर्घ, बड़ा बोला है। जब बड़ा बोला है तो इसे ऑलरेडी इसका जो अपोजिट होगा वह क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, तो न्यून कोण इसका आंसर हो जाएगा। आप यहाँ पर इसे देख के समझ सकते हैं। यहाँ पर क्या होता है, इसके एंगल जो होती है वह कम बनती है, 90 डिग्री से कम। ओके, अब एक ही वृत्तखंड के कोण होते हैं, एक ही वृत्तखंड के जो कोण होते हैं, देखिए यहाँ पर मैंने समझा दिया, ये एंगल और जो ये एंगल है वह दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं। आप ऐसे फिगर पहले ड्रॉ कर लेंगे तो देखेंगे कि ये सी बी जो है वह बराबर होता है एंगल ए डी बी का। ओके दोस्तों, यानी ए सी बी किसके बराबर होता है, ए डी बी का। ओके, तो ये समान होते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, और आकृति में यदि ए ओ बी पचास है, ए ओ बी क्या दे दिया है आपका, पचास दे दिया है। ठीक है, बोल रहा ए सी बी, ए सी बी यानी इस एंगल को आपको पूछ रहा है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप इसे अपने दिलो दिमाग में बैठा लेंगे, आप इसे रट लेंगे तो आप एग्जाम में जाएंगे तो आप आसानी से स्कोर कर पाएंगे। देखिए वृत्त के केंद्र पर बना कोण वृत्त की परिधि पर बने कोण का दोगुना होता है, यानी इसलिए आप जब देखेंगे तो आपका जो ए ओ बी होगा जो एंगल है वह दो गुना होता है किससे, तो ए सी बी से। तो आपका पूछा कौन सी है, ए सी बी, और ए ओ बी कितना है दोस्तों आपका पचास डिग्री है, तो दो गुना ए सी बी, तो सॉरी, तो ए सी बी बराबर पचास बटे दो, अब भागा लगाएंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा, ए सी बी बराबर पच्चीस डिग्री। ओके दोस्तों, ट्वेंटी सेवन, आकृति में यदि ए ओ बी साठ है, आकृति में यदि ए ओ बी साठ है तो ए सी बी बराबर होगा, ए सी बी यानी इसी एंगल के बारे में आपको क्या कर रहा है, पूछ रहा है, पूछ रहा है, ठीक है। तो आप लोगों ने अभी मैंने आप लोगों को समझाया, यहाँ पर क्या बताया आप लोगों को कि वृत्त के, वृत्त के जो केंद्र पर बना कोण वृत्त की परिधि पर बने कोण के दो गुना होता है। यानी यहाँ पर आप लिख सकते हैं ए ओ बी जो आपका कोण है वह दो गुना है ए सी बी का। तो आपको ए सी बी पूछा है तो ए सी बी बराबर आपका क्या हो जाएगा, एंगल ए ओ बी बटे में दो, ठीक है। तो ए सी बी बराबर ए ओ बी है आपका साठ डिग्री, तो साठ बटे दो, तो भागा लगा देंगे तो आपका आ जाएगा तीस। ए सी बी आपका तीस डिग्री आ गया। ओके, तो आपका किसमें है, ऑप्शन नंबर थ्री में है, तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका आंसर है। देखिए दोस्तों, ये सब क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको इसमें पक्का आपको हंड्रेड परसेंट एग्जाम में ज़रूर पूछेगा, इसलिए आप ध्यानपूर्वक इसे ज़रूर पढ़ लेंगे और अपने कॉपी में नोट डाउन जरूर कर लेंगे। मैं पेज बदल लेता हूँ। देखिए अब क्या बोला, आकृति में एंगल ए ओ बी बराबर नाइन्टी, यानी यहाँ पर देख रहे हैं आपको नाइन्टी दिया हुआ है, ए ओ सी बराबर एक सौ दस दिया है, तो बी ए सी यानी इसका एंगल हम लोग को क्या किया है, बी ए सी इसी का एंगल का मान पूछा है, बी ए सी का हम लोग का पूछा है। तो एक बार ध्यान देंगे ये क्या चीज़ है, ये केंद्र बिंदु है, है ना। तो केंद्र पर यहाँ पर आप लिखेंगे बढ़िया से, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, केंद्र पर बने, केंद्र पर बने कोण का मान, कोण का मान बराबर तीन सौ साठ डिग्री होता है। तो अब इसमें देखेंगे, इसीलिए आपका क्या क्या इसमें एंगल है, आपका ए ओ बी इसी केंद्र पे है, आप देखेंगे केंद्र में ए ओ बी है और फिर ए ओ सी भी है, तो प्लस ए ओ सी और क्या चीज़ है दोस्तों, तो बी ओ सी भी है, यानी बी ओ सी बराबर तीन सौ साठ। ओके, तो बी ओ सी प्लस, अब इन दोनों को जब जोड़ेंगे तो एक है नब्बे, दूसरा है एक सौ दस, तीन सौ साठ। बी ओ सी बराबर तीन सौ साठ माइनस दो सौ, सॉरी दो सौ हो जाएगा, दो सौ बीस लिखा गया है, यहाँ पर हो जाएगा एक सौ साठ।
बी ओ सी, आप इसे घेरा लगा लेंगे। तो आप क्या देखें कि यहाँ का जो मान आप लोग को आया हुआ क्या है, 160 आया। और मैंने अभी आप लोग को क्या बताया था, यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ एक बताई थी, क्या बताया था कि वृत्त के केंद्र पर बना कोण वृत्त के परिधि पर बना कोण के दो गुना होता है, दो गुना होता है। इसीलिए आपका एंगल बी ओ सी बराबर दो गुना आपका हो जाएगा बी ए सी। तो आपका एंगल बी ए सी ही पूछा है, तो एंगल बी ए सी बराबर आपका बी ओ सी कितना दिया हुआ है दोस्तों, तो बी ओ सी आपका सॉरी निकालें हम लोग 160, ये बटे में चला जाएगा, बटे में दो, ये क्या हो जाएगी 80। दोस्तों अगर ये चीज़ अगर बहुत लोगों को समझ में नहीं आया होगा तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इसको आगे स्टेप करके कि बी एच सी क्या हो गया है, बी ओ सी बटे दो हो गया है। ठीक है, अगर वीडियो आप लोग को पसंद आ रहा है तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें। मुझे लाइक करेंगे तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा, मुझे बहुत ही मज़ा आएगा कि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या बोला, आकृति में एक्स की मान। अब यहाँ पर आकृति में एक्स की मान पूछा है। मैं बार बार इस चीज़ को मैं लिख के नहीं, मैं नहीं लिख देता हूँ क्योंकि टाइम वेस्ट होता है। आप यहाँ पर देखेंगे तो आपका क्या हो जाएगा कि वृत्त का जो केंद्र का जो मान होता है वह वृत्त के जो परिधि में जो बना हुआ एंगल होता है वह उससे दो गुना होता है। तो यहाँ पर एंगल बी ए सी आप लिख सकते हैं। तो बी ओ सी आपका क्या चीज़ है दोस्तों, तो एक्स है, तो एक्स का ही मान पूछा है तो दो गुना यहाँ पर बी ए सी कितना है 35, तो ये कितना हो जाएगा पैंतीस दूना सत्तर, एक्स बराबर क्या आ गया आपका सत्तर डिग्री आ गया। तो किसमें, ऑप्शन नंबर टू में, तो ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, आकृति में एक्स का मान। अब इस आकृति की पूछा है, अभी मैं फिर से बोलता हूँ कि वृत्त के केंद्र में बना कोण वृत्त के परिधि में बना कोण का दो गुना होता है। तो आप यहाँ पर जब आप बनाएंगे तो आप क्या बनाएंगे कि कोण बी ओ सी बराबर दो गुना कोण बी ए सी, तो बी ओ सी कितना है 110, दो गुना बी ए सी, तो कोण बी ए सी बराबर 110 बटे दो भागा लगा देंगे तो 55 हो जाएगा। बी ए सी बराबर 55। ओके, इसमें है दोस्तों ऑप्शन नंबर 1 में है, तो ऑप्शन नंबर 1 आपका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 31, आकृति में एक्स का मान। अब देखिए यहाँ पर आकृति में एक्स में देखेंगे तो ये कितना एंगल बना रहा है दोस्तों आपका 90 डिग्री का एंगल बना रहा है। तो आप जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का ये कितना होता है 180 डिग्री होता है। तो मैं यहाँ पर पेज बदल लेता हूँ। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, तीनों कोणों का योग बराबर 180 डिग्री होता है। तो पहला कोण आपका कितना है 90, फिर दूसरा 55, तीसरा आपका x दिया और x का ही मान हम लोग को पूछा हुआ है। तो x बराबर 180 माइनस नौ पाँच चौदह यानी एक सौ पैंतालीस, x बराबर x का जो डिग्री पूछा है आपका कितना हो जाएगा 5 3 यानी 35 डिग्री इसका आंसर हो जाएगा। तो किसमें है ऑप्शन नंबर 1 में है, तो ऑप्शन नंबर 1 आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32, अब देखिए यहाँ पर एक ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप इसे टिक कर लेंगे, अगर हो सकता है कि इसको आपका एग्जाम में पूछ सकता है, तो ध्यानपूर्वक इसमें पढ़ेंगे आप लोग। क्या क्या दिया हुआ है आप यहाँ पर देखेंगे तो आपकी दो त्रिभुजें दी हुई है, ए ओ बी दी हुई है और ए ओ सी दी हुई है। तो आप इसे पहले लिखिए, त्रिभुज ए ओ बी एवं त्रिभुज ए ओ सी में क्या क्या चीज़ है दोस्तों, तो ए ओ बराबर बी ओ बराबर सी ओ है, क्या चीज़ है ये सब, तो त्रिज्या है, त्रिज्या है। आप देख रहे हैं सब त्रिज्या है। और इसमें क्या है कि आपका जो ये है ए बी ओ बराबर है बी ए ओ का यानी 20 डिग्री, और यहाँ पर ए सी ओ बराबर है सी ए ओ का यहाँ पर 30 डिग्री। ये किस लिए है, तो ये समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज से है, समबाहु त्रिभुज से है। अब मैंने ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि आप खुद देख चुके हैं कि ए ओ बराबर बी ओ और सी ओ क्या है, त्रिज्या है। तो आप देख रहे हैं कि सब क्या है, बराबर है, सभी भुजाएं इसकी बराबर है, इसीलिए ये क्या होंगे, इसके एंगल सब बराबर हो जाएंगे। इसलिए आपका बी ए सी बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, B A O plus C A O, यानी बीस प्लस तीस बराबर पचास डिग्री। तो आपको पूछा है बी ओ सी, इस एंगल को हम लोग को पूछा है। तो आपको क्या अभी क्या बताए थे कि वृत्त के केंद्र पर बना कोण, बना कोण वृत्त के परिधि के बना कोण का दो गुना होता है, दो गुना होता है। तो इसीलिए आपका क्या चीज़ हो जाएगा, आपका बी ओ सी बराबर दो गुना बी ए सी हो जाएगा। हम लोग यहाँ पर बना लेते हैं एक लाइन खींच के। अब आपका एंगल बी ए सी बराबर बी ओ सी बटे में दो बराबर क्या हो जाएंगी, यहाँ पर आपका आया था पचास, सॉरी दो गुना हो जाएगी ना, यहाँ पर बी ओ सी का ही हम लोग को पूछा है, सॉरी हम लोग इसको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम लोग को बी ए से ही पूछा है। तो हम लोग यहाँ पर इसको गुना कर देते हैं, क्या हो जाएगा दो गुना पचास, तो ये सौ डिग्री हो जाएगा। हम लोग को एंगल बी ओ सी ही निकालना था। ओके दोस्तों, अगला वीडियो, अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, आकृति में बिंदु ओ वृत्त का केंद्र है, यदि ओ ए सी बराबर पचास है तो ओ डी बी होगा। देखिए आपको मैं पन्ना बदल लेता हूँ। देखो यहाँ पर दिया हुआ है क्या चीज़, ओ ए सी बराबर पचास, ओ ए सी, देखिए यहाँ पर एक क्या चीज़ था, यहाँ पर एंगल दे दिया था जो कि गलत था। ओ ए सी कहाँ पचास है तो ओ बी डी। आप क्या देख रहे हैं कि आपका ये जो ए डी जो है वह पैरेलल है किसका, बी सी का, है ना, और इसमें ए ओ बी एक रेखा है, एक रेखा है। ओके, इसीलिए आपका ओ ए सी बराबर हो जाएगा आपका ओ बी ओ बी डी का क्या चीज़ से, एकांतर कोण से, एकांतर कोण से। ठीक है दोस्तों, तो ये इसका जो आपका ओ बी डी का जो मान हो जाएगा यह भी पचास डिग्री हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फोर, आकृति में ए बी की लंबाई होगी। अब यहाँ पर आकृति देखिए, अब इसकी एक क्या पूछ रहा है, लंबाई पूछ रहा है। ओके, तो आप यहाँ पर हम लोग पाइथागोरस प्रमेय से देखेंगे कि <clears throat> ए सी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, जो सबसे लंबी भुजा है O A O minus O C square, यानी पाँच का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा पाँच सॉरी पच्चीस माइनस नौ सोलह, तो ए सी स्क्वायर, तो ए सी बराबर रूट हंड्रेड सोलह बराबर क्या आ गया चार सेंटीमीटर। यहाँ पर क्या आ गया दोस्तों, ये चार सेंटीमीटर आ गया। ठीक है, अब यहाँ पर जब हम लोग देखेंगे तो ए बी बराबर क्या चीज़ है, ए सी प्लस सी बी है, ये चार सेंटीमीटर हो जाएगा और ये भी चार सेंटीमीटर, ये कुल मिलाकर आठ सेंटीमीटर हो गया। चूँकि यहाँ पर हम लोग लिख देंगे चूँकि ए सी बराबर है सी बी का। ओके, तो आठ सेंटीमीटर हम लोग का आंसर आ गया, तो इसमें आठ सेंटीमीटर सही है। Question number thirty five, question number thirty five, मैं पेज को सही तरीके से अरेंज कर लेता हूँ। देखो आकृति में बी सी वृत्त का व्यास है तथा बी ए ओ साठ है तथा ए डी सी बराबर है। अब ए डी सी बराबर है मतलब ए डी सी पूछा है। देखिए ये भी क्या है, एकांतर कोण है। कैसे है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि आपका ए बी जो है वह पैरेलल है डी सी का और ए ओ डी एक रेखा है, एक रेखा है। ओके, इसीलिए आपका क्या चीज़ है, बी ए ओ ना, B A O sorry B A O बराबर हो जाएगा आपका ए डी सी बराबर साठ डिग्री, क्या चीज़ से, एकांतर कोण से, एकांतर कोण से। ठीक है दोस्तों।